कस्तूरीमा चन्दनलेपनाय श्मशान भस्माङ्ग विलेपनाय शतकुण्डलाय च फणिकुण्डलाय नमः शिवाय च नमः शिवाय। शिव शक्ति के चरण में नमन करते हुए, वंदन करते हुए और आप सबका कल्याण के भिक्षा करते हुए भगवान सदाशिव और माता पार्वती के पास आज का कार्यक्रम को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे एक बढ़िया सा विषय का ऊपर जो है फाइव एलिमेंट एंड वास्तु। तो दोस्तों, आज का जो चर्चा है five element and vastu. What is five element? At first we have to discuss about that. मैं आप लोगों को बताऊंगा कि फाइव एलिमेंट क्या होता है, पांच तत्व अब क्या होता है। पहला तत्व जो होता है जल तत्व होता है, और वही जल तत्व से शुरू होता है आपका अगले तत्व जो है वायु। मतलब आपका वाटर से क्रिएट हो गया एयर, और उस एयर से क्रिएट हो गया आपका फायर यानी आपका अग्नि तत्व, और उससे क्रिएट हो गया फायर से क्रिएट हो गया फादर एलिमेंट फायर है तो उसका जो चाइल्ड एलिमेंट होता है वो होता है मिट्टी या आपका अर्थ। अर्थ एलिमेंट से क्या बनता है? अर्थ एलिमेंट से बनता है आपका स्पेस यानी आकाश तत्व। तो ये हो गया पांच तत्व। तो ये पांच तत्व जो है उसका पूरा जगत के साथ, पूरा यूनिवर्स के साथ कनेक्ट रहता है। सारे जो एनर्जी है ये पांच तत्व को बेस करके चलता है। Although you all know Newton's Newton's law, that is energy neither be created nor be destroyed. It can only transfer from one form to another form. So elements क्या होता है? एक एक एनर्जी हुआ तो एक से दूसरा, दूसरा से तीसरा, ऐसे करके पांच ये पूरा वन टाइप ऑफ साइकिल में कन्वर्ट होता रहता है। तो इसका जीवन के साथ पूरा लिविंग क्रिएचर और जो है आपका वास्तु हो, आपका जल हो, स्थल हो, सबके साथ पूरा ब्रह्मांड के साथ फाइव एलिमेंट का कनेक्शन रहता है। तो हमारा जो कार्यक्रम वास्तु के कार्यक्रम है तो इस हिसाब से हम वास्तु के ऊपर चर्चा करेंगे। What is the relation between five element and vastu. पहला एलिमेंट हम बताए थे आप लोगों को जल तत्व या वाटर एलिमेंट। वाटर एलिमेंट जो होता है उसका आपका जो रहता है नॉर्थ डायरेक्शन, नॉर्थ डायरेक्शन का साथ कनेक्शन रहता है। और आपका उसके बाद आता है वायु तत्व यानी आपका एयर एलिमेंट, उसका आपका जो वास्तु में होता है पूर्व दिशा और ईस्ट डायरेक्शन, उसके साथ कनेक्शन रहता है।
तीसरा होता है आपका फायर एलिमेंट, जो होता है आपका अग्नि तत्व। अग्नि तत्व आपका साउथ ईस्ट डायरेक्शन जो आग्नेय कोण रहता है उसके साथ कनेक्शन रहता है। और उससे पैदा होता है क्या आपका जो पृथ्वी तत्व यानी आपका अर्थ एलिमेंट। अर्थ एलिमेंट का आपका जो दक्षिण दिशा रहता है उसके साथ कनेक्ट रहता है। और अर्थ एलिमेंट से पैदा होता है स्पेस यानी आकाश तत्व, उसका जो पश्चिम दिशा यानी आपका वेस्ट डायरेक्शन उसके साथ कनेक्शन रहता है। और जो पांच एलिमेंट है उसका भी फाइव कलर्स है। आइए जानते हैं वो क्या क्या है। पांच एलिमेंट का जो पांच कलर होता है, पहला एलिमेंट जल तत्व, उसका कलर होता है ब्लू कलर। नेक्स्ट आपका जो होता है एयर एलिमेंट, उसका कलर होता है green colour. Third is your south east direction में आता है फायर एलिमेंट, उसका कलर होता है रेड कलर। चौथा जो होता है अर्थ एलिमेंट, उसका कलर होता है येलो कलर। और जो फाइव नंबर वाला एलिमेंट होता है आपका स्पेस यानी आकाश तत्व, उसका कलर होता है व्हाइट कलर। तो दोस्तों ये सारी चीजें जो आज हमने आपको बताया, इसका कलर का कलर से जो से आपको पहले एपिसोड में हम बताया था कि इसके जैसे कि साउथ वेस्ट में आपका एंटी एलिमेंट रहता है, तो आगे आगे हम आपको बताते जाएंगे कि कैसे एंटी एलिमेंट होता है और आपको कैसे पता चलेगा कि एंटी एलिमेंट क्या है। तो आज के लिए कार्यक्रम को यहीं पर रखते हैं, उससे पहले आज का टिप्स। दोस्तों आज का जो एपिसोड में हम आपको एक बढ़िया सा टिप्स बताएंगे, जैसे कि आप कौन सा बैंक से कोई कर्जा लिए हैं, लोन लिए हैं बहुत दिनों से, और वो लोन आप उसको पेमेंट नहीं कर पाते सही समय पे, तो क्या करेंगे वास्तु का रेमेडी, आइए जानते हैं। पहले आपको ऐसा करना है, जिस बैंक से आप लोन लिए हैं उस बैंक का जो लोगो है उसको आप डाउनलोड कीजिए और उसको 12 स्क्वायर सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर से 12 सेंटीमीटर लेंथ रहेगा 12 सेंटीमीटर और ब्रेथ भी रहेगा 12 सेंटीमीटर, उसको आपका घर का पर्टिकुलरली जो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन है वहीं पे लगा लीजिए। देखेंगे एक महीना डेढ़ महीना का अंदर आपका जो कर्जा है उसको कैसे आप चुकाएंगे, उसका रास्ता निकल जाएगा। तो ये था आज का कार्यक्रम, यहीं पे कार्यक्रम को समाप्त करते हैं। जय जगन्नाथ।
Please like, share and subscribe to our channel, and your comments are valuable as well.